संसत भवन में 13 दिसंबर को दो लोग घुज गए थें। उड़ों ने संसत भवन के अंदर स्मोक क्रैकर फोर दिया था जिससे सदन पीले रंग के धुए से धग गया था। जिस वक्त ये घटना हुई तब सदन की कार्यवाही चल रही थी और सदन में कई संसत मौजूद थे और उस वक्त संसत में राहूल गांधी भी मौजूद थें। अब पहली बार राहूल गांधी ने इस घटना पर बयान दिया है। राहूल गांधी का कहना है कि सदन की सुरक्षा में सेंद लगने की मुख्य वज़ा बेरोज़गारी है। उन्होंने मीडिया से कहा परिष्टान के युवाओं को रोज़गार नहीं मिल रहा है। सुरक्षा में सेंद जरूर लगी है लेकिन इसके पीछे सबसे बड़ा कारण बेरोज़गारी और महंगाई है। नहीं चलने देगी। अब इस फैसले के बाद आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि वख्ष का ये फैसला किस हद तक सही है कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं।